भारतीय कारोबारी ग्रुप टाटा ग्रुप का।
छियासी साल की उम्र में रतन टाटा ने अंतिम सांसें ली।
टाटा ग्रुप का नाम तो आपने सुना होगा, ये इंडिया का एक बहुत बड़ा ग्रुप है और ये सुई से लेकर गाड़ियों से लेकर हवाई जहाज़ों तक ये तमाम का तमाम बिजनेस जो इंडिया में हो रहा है, ये उसमें किसी ना किसी तरीके से डायरेक्टली इनडायरेक्टली मुलव्विस हैं।
अफसोस के साथ, दुख के साथ, फिलैंथ्रोपिस्ट थे लेकिन बिजनेसमैन थे, बिजनेसमैन नहीं थे। आ, वो सबसे बड़े फिलैंथ्रोपिस्ट वो थे।
ये बहुत बड़ा लॉस है क्योंकि भारत के रतन कहे जाने वाले दिग्गज उद्योगपति थे। ये बेहद दुखद खबर है।
इस वक्त पाकिस्तान की जो इकॉनमी है 341 बिलियन डॉलर पर स्टैंड कर रही है, जबकि टाटा ग्रुप जो है वो 365 बिलियन डॉलर पर खड़ा है।
जो कि पाकिस्तानी जीडीपी यानी पूरे पाकिस्तान में जितने एसेट्स हैं, जितने लोग काम करते हैं, जितनी हमारी दरामदात बरामदात और ये सारी चीज़ें मिलाकर हम जितना पैसा पूरा पाकिस्तान कमाता है, बनाता है, जिसको जीडीपी कहते हैं, वो है सिर्फ 341 अरब डॉलर, जबकि इंडिया की इस ग्रुप की सिर्फ और सिर्फ जो कुल बिजनेस की मालियत है वो तीन सौ पैंसठ अरब डॉलर्स है, जो कि पाकिस्तानी जीडीपी से भी 20-25 अरब डॉलर ज्यादा है।
मतलब इंडिया की एक प्राइवेट कंपनी, एक प्राइवेट ग्रुप टाटा ग्रुप एक तरफ और पाकिस्तान की पूरी इकोनॉमी एक तरफ।
एक कंपनी जो हिंदुस्तान में एग्जिस्ट करती है, जो मल्टीपल बिजनेसेस को ऑन करती है, वो पाकिस्तान से ज़्यादा कीमती हो चुकी है। इसके बाद क्या आपको कोई ऐसा आर्ग्यूमेंट समझ आता है कि हमें हिंदुस्तान से लड़ लड़ना चाहिए या फिर उनके साथ कोई बात नहीं होनी चाहिए?
Mr. Tata was 86. He ran Tata Sons for more than 20 years and uh, is credited with expanding and diversifying the company.
Tata Tata क्योंकि पारसी, इस ये अपनी आमदन का एक बहुत बड़ा चंक
से लेकर गाड़ियों से लेकर हवाई जहाज़ों तक ये तमाम का तमाम बिजनेस जो इंडिया में हो रहा है, ये उसमें किसी ना किसी तरीके से डायरेक्टली इनडायरेक्टली मुलव्विस हैं। और इनकी जो पूरे इंडिया में फैले हुए बिजनेस का जो हुजम है, जिसको आप कैपिटलाइजेशन कह सकते हैं इनके बिजनेस की, वो है तीन सौ पैंसठ अरब डॉलर्स, जो कि पाकिस्तानी जीडीपी यानी पूरे पाकिस्तान में जितने एसेट्स हैं, जितने लोग काम करते हैं, जितनी हमारी दरामदात बरामदात और ये सारी चीज़ें मिलाकर हम जितना पैसा पूरा पाकिस्तान कमाता है, बनाता है, जिसको जीडीपी कहते हैं, वो है सिर्फ तीन सौ इकतालीस अरब डॉलर, जबकि इंडिया की इस ग्रुप की सिर्फ और सिर्फ जो कुल बिजनेस की मालियत है वो तीन सौ पैंसठ अरब डॉलर्स है, जो कि पाकिस्तानी जीडीपी से भी 20-25 अरब डॉलर ज़्यादा है। और ये लोग जो हैं इंडिया में अठारह सौ अड़सठ में इन्होंने इक्कीस हज़ार रुपये से इस कंपनी की, इस ग्रुप की बुनियाद रखी थी और ये आज जो है तीन सौ पैंसठ अरब डॉलर्स तक जो है वो पहुंच चुकी है। मतलब इक्कीस हज़ार रुपये से शुरू होने वाली वो बिजनेस कंपनी जो मुत्तहिदा हिंदुस्तान, जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान बिल्कुल इकट्ठे थे और बर्रे सगीर जिसको कहा जाता था, तब से इन्होंने काम करना शुरू किया और जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ उससे अगले दिन इंडिया आज़ाद हुआ और आज वो देखिए उनका एक ग्रुप कंपनी जो है पाकिस्तान की टोटल जीडीपी से 20, 22, 25 अरब डॉलर जो है वो ज्यादा है।
यानी कि टाटा ग्रुप की जो नेटवर्थ है वो पूरे पाकिस्तान से ज़्यादा बढ़ चुकी है। एक कंपनी जो हिंदुस्तान में एग्जिस्ट करती है, जो मल्टीपल बिजनेसेस को ऑन करती है, वो पाकिस्तान से ज़्यादा कीमती हो चुकी है। इसके बाद क्या आपको कोई ऐसा आर्ग्यूमेंट समझ आता है कि हमें हिंदुस्तान से लड़ लड़ना चाहिए या फिर उनके साथ कोई बात नहीं होनी चाहिए? क्या इसके बाद कोई ऐसा आर्ग्यूमेंट जो आपको राइवलरी की तरफ लेकर जाए और आपको ये बताए कि हमारा काम ये है कि हम अपनी तमाम एनर्जीज हिंदुस्तान के साथ डिस्प्यूट लेने में लगा दें, ये सेंसिबल बात लगती है? अगर इस एक कंपनी की बात करें तो इसके अंडर जो हमें नज़र आता है वो सिर्फ एक टाटा कंसल्टेंसी की जो फर्म है, सिर्फ उसकी मार्केट वैल्यू 170 बिलियन डॉलर्स है, जो सॉफ्टवेयर के हवाले से और आईटी एक्सपोर्ट्स के हवाले से मशहूर है। तो एक कंपनी जो इस ग्रुप के अंडर फॉल करती है वो सिर्फ एक कंपनी पाकिस्तान का आधा जीडीपी से ज़्यादा वैल्यू रखती है इस वक्त मार्केट में। और इसके साथ साथ अगर इस कंपनी की तारीख़ की हम बात करें तो ये तकरीबन 1868 में इट कम्स इनटू बीइंग। 1903 में ये ताज होटल बनाते हैं जो बहुत मशहूर था, फिर उसके अलावा होटलिंग बिजनेस में जाते हैं। इसके अलावा जो इनके बेटे थे जमशेद टाटा के, जो फाउंडर थे इस कंपनी के, 1907 में वो पहली स्टील मिल एशिया की बनाते हैं। तो आप ये देखिए कि किस कदर फेवरेबल बिजनेस एनवायरनमेंट होगा कि एक मुल्क में 1870 से एक कारोबारी फर्म जो है वो डील कर रही है और ग्रो करती जा रही है। ये आपको ये बताता है कि वहाँ पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का उतना मसला नहीं है जो पाकिस्तान में है, ना वहाँ पॉलिटिकल विच हंटिंग एग्जिस्ट करती है। अगर करती होती तो क्या आपको ये लगता है कि over the course of history 100 या 120 या 150 साल तक ये सर्वाइव कर पाते?
टाटा ग्रुप सुई से लेकर हवाई जहाजों तक वहां हर चीज जो है वो बनाता है। और इसी के साथ साथ आईटी को उठा लें, सॉफ्टवेयर कंपनीज को उठा लें, वहां आप साबुन की इंडस्ट्री को उठा लें, वहां आप स्टील की इंडस्ट्री को उठा लें, टेक्सटाइल की इंडस्ट्री को उठा लें, हर जगह ये लोग जो है वो छाए हुए हैं। ये सिर्फ वहां इंडिया में रहकर पैसे नहीं कमाते, ये इंडिया के लोगों के लिए बहुत बड़ी चैरिटी करते हैं। वहां के ब्रिलियंट ब्राइट स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप्स दिए जाते हैं, बैरून ममालिक में उनको भेजा जाता है। आज इंडिया पूरी दुनिया में आईटी के मैदान में सबसे आगे है तो वो भी टाटा कंपनी की मरहून मिन्नत है। इन्होंने 1968 में एक बड़ा जबरदस्त सॉफ्टवेयर हाउस बनाया था और तब सॉफ्टवेयर हाउस बनाया था जब लोगों को कंप्यूटर्स का भी नहीं पता था, जब लोगों को लैपटॉप्स का नहीं पता था, तब कंप्यूटर भी एक बहुत बड़े बड़े कमरे जितने होते थे। इन्होंने उस दौर में सॉफ्टवेयर हाउस बनाया, उस पर काम करना शुरू किया और आज वो आईटी की दुनिया में इतने आगे चले गए कि अब वो चांद पर भी कदम रख चुके हैं। और ये तमाम का तमाम टाटा कंपनी का मरहून मिन्नत है। आज आप इंडियन एयरलाइन जो देखते हैं, एयर इंडिया, ये भी टाटा कंपनी ने खरीदी थी, ये टाटा एयरलाइन के नाम से थी। कराची से मुंबई इन्होंने अपने ही खानदान के एक पायलट को तरबियत दी, उसको लाइसेंस मिला और उसने उस फ्लाइट को फ्लाई करते हुए कराची से मुंबई आया था। उसके बाद इन्होंने इस टाटा एयरलाइन को एयर इंडिया को बेच दिया और वो एयर इंडिया बन गई। अब इन्होंने दो साल पहले उसी एयर इंडिया को दोबारा खरीद लिया है और इतने महंगे हवाई जहाज जो है वो ऑर्डर किए हैं कि मैं ये समझता हूं कि एमिरेट्स के बाद जो इनकी ये जो दोबारा से टाटा एयरलाइन बनने जा रही है, जो कि एयर इंडिया की सूरत में उन्होंने खरीद ली हुई है, वो दुनिया भर में अपना सिक्का जो है वो जमा देगी। मतलब ये किस तरीके से ये तरक्की करते हुए इन्होंने ना सिर्फ इंडियन लोगों की जिंदगियों को बेहतर किया, वहां आईटी इंडस्ट्री को बेहतर किया, वहां सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री को बेहतर किया और इसी के साथ साथ वहां की हर यूनिवर्सिटी में हर वो ब्राइट स्टूडेंट जिसके पास पैसे नहीं होते ये उसको स्कॉलरशिप्स देते हैं। इनकी एक टीसीएस की कंपनी है, जो पूरी दुनिया में फैली हुई है वो भी टाटा कंपनी की है। उसके अगर टोटल असासों की बात की जाए तो वो 170 अरब डॉलर्स बनती है। मतलब पाकिस्तान की कुल जीडीपी का तकरीबन हाफ बनता है जो कि सिर्फ टीसीएस के पास है। और टीसीएस सिर्फ पाकिस्तान या इंडिया में काम नहीं कर रहा है, ये पूरी दुनिया में काम कर रहा है और एक इंटरनेशनल ब्रांड के तौर पर जो है वो सामने आया। इसी के साथ साथ अगर आप वहां पर मुकेश अंबानी को देख लें या कोई दूसरे उनके बिजनेसमैन देख लें, वो तमाम के तमाम जो है वो पाकिस्तान पर चढ़ा हुआ कर्जा जो है वो आसानी से उतार सकते हैं। इंडिया जो है अपने मुल्क में बिजनेस करने वाले लोगों को इस तरीके से प्रोटेक्शन फराहम करता है कि आज वो देखिए कि पाकिस्तान की जीडीपी से भी ज्यादा उन लोगों की अपनी ग्रोथ बन चुकी है, सिर्फ एक ग्रुप की, एक।
हेलो दोस्तों, देखा आपने जब से पाकिस्तानी मीडिया को ये पता लगा है कि जो रतन टाटा है वो अब हमारे बीच में नहीं रहे, उनका 86 की एज में निधन हो गया। तब से पाकिस्तानी मीडिया उनकी नेटवर्थ सर्च कर रहा था। जब से उनको पता लगा है कि जो टाटा रतन टाटा है उनकी नेटवर्थ मतलब उनकी जो जीडीपी है उससे 20 से 22 बिलियन डॉलर ज़्यादा है, तब से पाकिस्तानी मीडिया एकदम से शौक में चला गया है, क्योंकि पाकिस्तान की टोटल जीडीपी 341 बिलियन के आसपास है और रतन टाटा की 365 बिलियन के आसपास है, जिसकी वजह से पाकिस्तानी मीडिया को ये लगने लगा है कि रतन टाटा चाहे तो उनका जो कर्जा है उसको वो खड़े खड़े उतार सकते हैं, फिर जो पाकिस्तान है उसको वो खड़े खड़े खरीद सकते हैं। पाकिस्तानी मीडिया का ये मानना है रतन टाटा की जो टीसीएस कंपनी है या फिर जमशेद जी ने जो शुरू की थी स्टील कंपनी, या फिर जो रतन टाटा ने एयर इंडिया को ख़रीद लिया था जिसको वो चेंज करके टाटा एयरलाइन में कन्वर्ट करने वाले हैं, या फिर उन्होंने जो डील की थी बड़ी, मतलब जो बड़े प्लेन वगैरह लेने वाले थे, इसके ऊपर पाकिस्तानी मीडिया एकदम से घबरा गया। पाकिस्तानी मीडिया का मानना है कि ये सब इंडिया के अंदर ही हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, जबकि पाकिस्तान के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है। पाकिस्तान में कोई भी गवर्नमेंट परमानेंट तो मतलब पाँच साल का कार्यकाल भी पूरा नहीं कर पाती, और हमारे यहाँ पर कोई भी गवर्नमेंट है वो अपना कार्यकाल पूरा कर पाती है। और हमारे यहाँ पर जो बिजनेसमैन है उनको पूरा सपोर्ट किया जाता है, लेकिन पाकिस्तान में ऐसा बिल्कुल भी नहीं किया जाता। तो पाकिस्तान के खुद इस बात को मानने लगे हैं कि जो रतन टाटा है और उनकी एक कंपनी की भी अगर वो बात करें तो उनकी जो जीडीपी है उससे आधे से ज़्यादा है। जैसे हमारी रतन टाटा की टीसीएस की बात करें, टाटा कंसल्टेंसी, तो उसकी भी मतलब पाकिस्तान की जीडीपी से आधे से ज़्यादा उसकी नेटवर्थ है। तो पाकिस्तान को अब लगने लगा है कि रतन टाटा ने जो मतलब मतलब जो काम शुरू किया है टेक्नोलॉजी के बारे में, जैसे उन्होंने कंप्यूटर्स बनाए या फिर, तो उनका मानना है कि रतन टाटा की वजह से इंडिया इतने आगे चला गया और इंडिया है जो चांद पर भी कदम रख चुका है। दोस्तों, जिस ज़माने में लोग बड़े बड़े कंप्यूटर यूज़ में किया करते थे, उस टाइम पे भी रतन टाटा ने कंप्यूटर साइंस के बारे में बड़े बदलाव किए, फिर उन्होंने बड़ा काम किया जो आगे काम आया। तो पाकिस्तान के मीडिया के जितने भी लोग हैं अब सब इस बात को मानने में लग गए हैं रतन टाटा हो या फिर जैसे मुकेश अंबानी, अनिल अंबानी या फिर कोई भी हो बिजनेसमैन हो, वो इंडिया का बिजनेसमैन पाकिस्तान की टोटल जीडीपी से भी ज़्यादा पैसा अपने पास रखता है। अगर वो चाहे तो पाकिस्तान का कर्जा उतार सकता है।
लेकिन दोस्तों ऐसा होने वाला है नहीं, क्योंकि पाकिस्तान जब रतन टाटा ने ताज होटल शुरू की थी उसी होटल पे पाकिस्तान ने अटैक कर दिया था। उसके बाद में रतन टाटा पाकिस्तान के कारोबारी से मिलना कैंसिल कर दिया था। तो ये पाकिस्तान वाले कुत्ते की पूंछ की तरह होते हैं, ये सुधरने वाले हैं नहीं। जब पैसा देख के ये comment करने लग जाते हैं। जैसे रतन टाटा की नेटवर्थ इन्होंने जब से देखी है, फिर जब से इन्होंने सर्च किया है तब से उसके ऊपर बात करने लग गए हैं। लेकिन उससे पहले उन्होंने रतन टाटा के ऊपर बात नहीं की थी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। फिर मिलता है अगली वीडियो में। और आपको क्या लगता है दोस्तों रतन टाटा जैसे बिजनेसमैन के लिए नीचे comment सेक्शन में सपोर्ट करें और लिखें, उनके लिए श्रद्धांजलि ज़रूर दें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।